आज की इस वीडियो की शुरुआत मैं एक स्टोरी से करना चाहूंगा दोस्तों। ये स्टोरी है एक ऐसे लड़के के बारे में जो अपने जिंदगी में एक अच्छा क्रिकेटर बनना चाहता है। उसका ये सपना वो बचपन से ना केवल वो देख रहा है बल्कि उसके मम्मी पापा भी इस सपने के साथ कि हमारा बच्चा आने वाले टाइम में एक अच्छा क्रिकेटर बनेगा, उसके साथ लगे रहते हैं। बचपन में ही वो बच्चा क्रिकेट खेलना शुरू करता है, अच्छा क्रिकेट खेलता रहता है। धीरे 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 उसके क्रिकेट में इंप्रूवमेंट होता जाता है और होते होते धीरे धीरे करके वो एक अच्छा क्रिकेटर बनने की ओर अग्रसर रहता है। धीरे धीरे करते करते उसकी जर्नी में इस तरीके का भी पड़ाव आता है कि वो वो देश के लिए सेलेक्ट होकर एक अच्छा क्रिकेटर बन भी जाता है। सत्रह साल की उम्र में किसी क्रिकेट खेलने के लिए किसी जगह पर अपनी टीम के साथ वो क्रिकेट खेलने जाते हैं और वहां पे पहला दिन क्रिकेट होता है, सेकंड डे क्रिकेट फिर से होना होता है। वहीं पर रात को उस लड़के के पास फोन आता है कि बेटा तुम्हारे पिताजी जो बचपन से तुम्हारे साथ क्रिकेट में तुम्हारा हमेशा समर्थन किए, सपोर्ट किए, अब वो इस दुनिया में नहीं है। आप सोच के देखिए किसी बेटे के लिए जिसको अगले दिन क्रिकेट खेलना है अपने देश के लिए, अपनी टीम के लिए, रात में अगर किसी को पता चले कि उसके पिताजी नहीं रहे, वो बेटा क्या करेगा? जस्ट इमेजिन वो बेटा क्या करेगा, उसको क्या करना चाहिए? हो सकता है आपका जवाब हो कि उसको तुरंत फ्लाइट पकड़ के या ट्रेन पकड़ के अपने घर जाना चाहिए और पिता के अंतिम संस्कार का हिस्सा बनना चाहिए। लेकिन उस लड़के ने ऐसा बिल्कुल भी नहीं किया। उस लड़के ने एक बात वहां पर सोची, एक बात वहां पर उस लड़के को एक बात बिल्कुल क्लियर पता थी कि यहां पर अगर मैं वापस चला गया तो मेरी टीम यहां पर हार सकती है, जो मेरे पिताजी को कभी मंजूर नहीं होगा, जिन्होंने मुझको लेकर यह सपना देखा था कि मेरा बच्चा आने वाले टाइम में पूरे देश का सबसे अच्छा क्रिकेटर बनेगा। उस लड़के ने एक डिसीजन लिया कि कुछ भी हो जाए मैं पहले खेलेगा इधर को, पहले मैं खेलेगा यहां पे, मैं वहां पे पिता को वापस नहीं ला सकता, लेकिन इधर को अगर मैं चला गया तो शायद मेरी वजह से ये टीम हार जाएगी, मैं खेलेगा। उस लड़के ने यही डिसीजन लिया, अगले दिन क्रिकेट खेला और खेलने के बाद वही ग्राउंड से मैच जीतने के बाद वही ग्राउंड पे बैठकर बैट ऊपर करके पिताजी को बोला कि पिताजी this victory is for you. वो लड़का कोई और नहीं मेरे प्यारे बच्चों, हमारे क्रिकेट टीम का कप्तान विराट कोहली साहब है। सत्रह साल की उम्र में अपने पिताजी को खोने का गम और उस गम में, उस सिचुएशन में अपने देश के लिए, अपनी टीम के लिए खेलने वाली शख्सियत विराट कोहली साहब, आज हर कोई जानता है इनके बारे में, हर किसी के दिलों पर राज करती है शख्सियत। आप देखिए इनके बारे में कुछ चीजें लिखी हुई है। नाम विराट कोहली, बॉर्न हुए ये फिफ्थ नवंबर 1988 को दोस्तों। फादर एक लॉयर थे जिनकी मौत हो गई 19 दिसंबर 2006 में ही। ये उसी समय की किस्सा है जो मैंने अभी आपको सुनाया। Virat Kohli was only 17 years old at that time, केवल उस समय वो 17 साल के थे। इनके लिए क्रिकेट इनकी दुनिया थी दोस्तों।
आज की डेट में आप एक छोटी सी चीज, विराट कोहली जी की इस जर्नी से एक छोटी सी चीज हर एक व्यक्ति को समझनी चाहिए। जब कभी भी हमें लगता है कि अरे अब तो संभव ही नहीं है, जब इनको, जब ये खबर इनको पता चली कि पिताजी नहीं रहे, तो इनके अलावा बाकी लोगों ने बात करना शुरू कर दिया कि अब इनके बस का नहीं है, अब संभव नहीं है कि ये क्रिकेट के लिए खेल पाएंगे, ये टीम के लिए खेल पाएंगे। लेकिन इन्होंने खेला ना। कुछ भी असंभव नहीं है दुनिया में। अगर आप अपनी जिंदगी में कुछ अच्छा सोच लेते हैं, कुछ अच्छा चाहते हैं, अपने से कुछ उम्मीद रखते हैं, तो आपको सबसे पहले ये बात अपने जहन में डालनी पड़ेगी कि लाइफ में बिना कॉम्प्रोमाइज किए हुए कुछ भी हासिल नहीं होता। साथियों, आप एक स्टूडेंट हैं, आपकी जिंदगी में आपका एक सपना है, आपका एक गोल है कि नहीं मुझे एक सरकारी नौकरी चाहिए, मुझे SSC क्रैक करना है, मुझे बैंकिंग क्रैक करना है, मुझे यूपीएससी क्रैक करना है, कुछ ना कुछ आपका गोल होगा। लेकिन क्या आपने अपनी जिंदगी में किसी ऐसे पड़ाव पे आने के बाद जहां पर आपके सामने दो विकल्प आए हैं, एक कि आप अपनी प्रिपरेशन को, अपनी पढ़ाई को, अपने गोल को सेलेक्ट करें, और दूसरी तरफ आपके रिश्तेदार, परिवार, नातेदार, दोस्तों के साथ घूमना, दोस्तों के साथ मूवी देखने जाना, शादी में जाके चार दिन टाइम वेस्ट करना, वो सेलेक्ट करें। अपनी जिंदगी में जब तक आप कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे ना, जब तक आप अपने गोल के लिए, अपने सपने के लिए बाकी चीजों को नहीं छोड़ेंगे ना, सपना कभी भी आपके पास नहीं आएगा साथियों। साकार होना तो दूर, वो आपसे दूर होता हुआ नजर आएगा आपको। तो आपको विराट कोहली जी से इस बात को सीखना चाहिए कि लाइफ में कॉम्प्रोमाइज हमें जरूर करना है। और जब कभी भी आप जिंदगी में कुछ करने की सोचेंगे तो एक चीज हमेशा याद रखिएगा मेरे बच्चों, ये जिंदगी हर एक इंसान के लिए एक सर्कल की तरह है। अगर आज की डेट में आपकी जिंदगी में डाउनफॉल चल रहा है तो ये सर्कल कभी रुकता नहीं है। स्पीड कम या ज्यादा हो सकती है, लेकिन सर्कल घूमेगा जरूर साथियों। आज आपकी जिंदगी में कुछ भी दिक्कत हो रही है, थोड़ा सा पेशेंस बना के रखना, इस लड़के की तरह जिसका नाम है राहुल नेमा। एक ऐसा लड़का जो हैंडीकैप है दोस्तों, ये अपने से चल भी नहीं सकता है, खड़ा भी नहीं हो सकता, बिना सपोर्ट के बैठ भी नहीं सकता है। राहुल नेमा एक ऐसी शख्सियत जो आज की डेट में एक ऐसी शख्सियत, सोच के देखिए, परिवार वाले भी थक जाएं अगर ऐसे बच्चे को इतना सारी चीजें करनी पड़े बच्चे के लिए। आज ये व्यक्ति सिलेक्टेड है, ये लड़का सिलेक्टेड है, आरआरबी ऑफिसर स्केल वन है सेंट्रल मध्य प्रदेश रूरल बैंक में दोस्तों। ये राहुल नेमा, इनके बारे में अगर बताएं तो इनकी अपनी जर्नी में, <clears throat> मेरे स्टूडेंट भी रहे ये, अपनी जर्नी में ये लड़का अपने से कुछ भी नहीं कर सके। इनको अगर कहीं जाना भी है ना तो पिताजी इनको गोद में उठाते थे और लेके जाया करते थे। साथियों, लोग कहते हैं कि मेरे पास ये नहीं है, मेरे पास वो नहीं है, मैं अच्छे घर से नहीं बिलोंग करता हूं, मैं गांव से बिलोंग करता हूं जहां पे इंटरनेट नहीं है, कभी ये नहीं है, कभी वो नहीं है। My dear students, आपकी समस्या क्या राहुल नेमा की समस्या से बड़ी है?
कहीं जाना भी होता था ना तो बैठाते थे खुद उठा के, फिर उठा के सारी चीजें, ऑटो वाला भी उठा के लेके जाया करता था, ऑटो में बैठाते थे, फिर लेके जाते थे कोचिंग क्लास के लिए। आज देखो राहुल नेमा क्या है दोस्तों। लोग एक्सक्यूजेस देते हैं, एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, चौथा, पांचवा, एक्सक्यूज पे एक्सक्यूज देते रहते हैं। ये चीज नहीं है, इस वजह से मेरे लिए तो क्रैक कर पाना असंभव है। कैसे असंभव है? गरीब परिवार से बिलोंग करते हैं इसलिए मेरे लिए सरकारी मिल पाना असंभव है। तो क्यों सारे करोड़पति घराने के बच्चे सरकारी नौकरी पाते हैं? मेरी हाइट छोटी है, मैं गांव से बिलोंग करता हूं, इसलिए मेरे लिए सरकारी नौकरी पाना असंभव है। तो क्या सबके सब लंबी हाइट वाले और शहर के ही रहने वाले लोगों को सरकारी नौकरी मिल पाती है या कामयाब होते अपनी जिंदगी में? आपको सोचना पड़ेगा, आपको समझना पड़ेगा, आपको इस चीज को एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि आप अपनी जिंदगी में जो कुछ भी हैं और जैसे भी हैं, उस स्थिति को, उस औकात को बदली जा सकती है केवल इस बात को मानकर कि जो चीज आपको इंपॉसिबल लगती है उसको पॉसिबल सोचना पड़ेगा। दोस्तों, एक इंटरव्यू में ये इन्होंने कुछ बात कही, इनसे पूछा गया कि आप अपनी जिंदगी में कुछ मैसेज देना चाहते हैं लोगों को, तो इन्होंने कहा कि अपाहिज वो नहीं जिसके पैर नहीं है, बल्कि अपाहिज वो है जो दिमाग का इस्तेमाल नहीं करता। दोस्तों, अपाहिज वो नहीं जिनके पैर नहीं है। सोचिए, एक ऐसा लड़का इस प्रकार के शायराना अंदाज में इन्होंने अपनी बातें रखी कि अपाहिज वो नहीं जिसके पैर नहीं, बल्कि वो है जिसके दिमाग है लेकिन उसका इस्तेमाल नहीं करता है। इस लड़के ने यह भी कहा दोस्तों कि पैर नहीं होगा तो कोई ना कोई तुम्हें चला ही देगा, लेकिन दिमाग नहीं होगा तो तुम्हें चलाने वाला धरती पे कोई नहीं मिलेगा। साथियों, हमेशा इस बात को याद रखें कि आपको जिंदगी में वो नहीं मिलता जो आपको चाहिए। आपको चाहिए कि आपको सरकारी नौकरी मिल जाए, चाहिए, भगवान से हर समय अगरबत्ती जला के प्रार्थना करते, भगवान से मांगते सरकारी नौकरी, सरकारी नौकरी। आपको वो नहीं मिलता जो आपको चाहिए, बल्कि आपको वो मिलता है जो आपको चाहिए ही चाहिए। साथियों, एक जिद्दी बनेंगे, इंपॉसिबल शब्द को अपनी डिक्शनरी से निकाल फेंकेंगे, तब आप देखेंगे कि आपकी जिंदगी में जो चीज आपने चाही है वो चीज ऑटोमेटिकली आपकी तरफ आते हुए दिखेगी। आपको उसके लिए भागने की जरूरत नहीं है, आप केवल उसके लिए अपने आप को तैयार करते रहो। आप उस चीज के लिए अपने आप को तैयार करते रहो। आप हो सकता है आप SSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं, अब आपको पता है कि SSC की प्रिपरेशन करना है, SSC क्रैक करना है, सीजीएल क्रैक करना है, तो सीजीएल क्रैक करने के लिए मुझे ये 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 सब्जेक्ट्स को पढ़ने की जरूरत है। मुझे एक ऐसे मार्ग एक ऐसे मार्गदर्शन की जरूरत है जहां पे टीचर्स मुझे अच्छे से गाइड करें। आपको ये जानना है कि भाई मुझे सीजीएल क्रैक करना है तो मुझे सीजीएल के लिए मुझे अच्छे टीचर्स का पूरा का पूरा टीम चाहिए जो मेरी सीजीएल को क्रैक करने में मदद करेंगे। तो आपके लिए है ना यहाँ पे ब्रह्मास्त्र बैच साथियों।
अगर आपने ये चीज डिसीजन लिया है, आप चाहते हैं कि आप जिंदगी में कुछ अच्छा करें, कुछ बड़ा करें, आप जिंदगी में कामयाब हो, तो ब्रह्मास्त्र बैच है। पैसे का दिक्कत है, बहुत बड़ी फीस अफोर्ड नहीं कर सकते, तो ओनली 1499 में मिल रहा है ये ब्रह्मास्त्र बैच। और ये ब्रह्मास्त्र बैच जो सीजीएल के लिए, केवल सीजीएल के ही स्टूडेंट्स नहीं बल्कि इसके साथ एक और बैच मिल रहा है chsl 2.0। इस बैच की सबसे खास बात यह है कि आपको इस बैच के साथ दूसरा वाला बैच का कोई चार्ज नहीं पे करना, और साथ में कुछ एक्स्ट्रा यहाँ पे करंट अफेयर की टेस्ट सीरीज वगैरह भी, करंट अफेयर की मैगजीन वगैरह भी कंपनी प्रोवाइड कर रही। तो आप एक बार माइंड तो सेट करो, आपने अगर सोच लिया है कि मुझे लाइफ में अपने आप से 2023 में सरकारी नौकरी चाहिए, अगर आपने ये बात सोच ली है तो पीडब्ल्यू ऐप पर आया हुआ ये ब्रह्मास्त्र बैच आपके सपने को साकार करने में जरूर मदद करेगा। चाहे मैथ्स हो, इंग्लिश हो, रीजनिंग हो, जीएस हो, जीएस में history, geography, polity, economic science, current affair, ये सारी चीजें आपको इस पर्टिकुलर बैच में इंडिया के टॉप एजुकेटर्स पढ़ाते हुए दिखेंगे। आप एक बार अगर सोचा है तो बस एक कदम आगे बढ़ के इस डिसीजन लीजिए, बैच का पार्ट बनिए, पीडब्ल्यू ऐप प्ले स्टोर से इंस्टॉल करके इस ब्रह्मास्त्र बैच को लीजिए और यहां से आप अपनी प्रिपरेशन को शुरू कीजिए। यह मत सोचिए कि यार मुझे लाइफ में कुछ चमत्कार होगा मेरी जिंदगी में तो शायद कुछ बहुत अच्छा हो जाए, ऐसा नहीं होता दोस्तों। चमत्कार नाम का शब्द किसी इंसान के जिंदगी में होता ही नहीं है। चमत्कार शब्द केवल दूसरों को दिखता है, जिसके साथ हुआ है उसकी पीछे अगर देखें तो उसके पीछे उसकी बहुत बड़ी मेहनत होती है साथियों। दूसरे लोगों को लगता है कि वो बहुत ज्यादा लकी है, लेकिन एक्चुअल में जिसको लोग फील कर रहे हैं कि लकी है वो लकी नहीं दोस्तों, बल्कि उसके पीछे उसकी बहुत बड़ी मेहनत छिपी होती है। आज राहुल नेमा को आप क्या लकी बोलेंगे? मेहनत है प्यारे साथियों, एक सही जगह पर सही टीचर्स के टीम के साथ प्रिपरेशन करी और आज स्केल वन ऑफिसर बनके किसी बैंक में पोस्टेड है प्यारे बच्चों। अरुणिमा सिन्हा, एक नया नाम, एक नया चेहरा, जिसको आज की डेट में किसी परिचय के मोहताज नहीं है। वॉलीबॉल प्लेयर बनना चाहती थी, बहुत अच्छी प्लेयर थी, जबरदस्त, क्या खेलती थी बॉल से। लेकिन my dear students, कहते हैं ना कि किस्मत को जब कुछ अच्छा मंजूर, कहते हैं कि ईश्वर जब आप जो चाहते हैं अगर आपकी मर्जी का ना हो तो याद रखिएगा ईश्वर की मर्जी का होने वाला है। और ईश्वर की मर्जी इंसान की मर्जी से लाख गुनी बड़ी और बेहतर होती है साथियों। उसका साक्षात एग्जाम्पल अरुणिमा सिन्हा जी हैं। एक फुटबॉल प्लेयर बनने वाली एक लड़की कहां से इनकी जर्नी टर्न होकर कहां की तरफ चली गई साथियों। एक बार ये ट्रेन से सफर कर रही थी, कुछ लोगों ने इनके गले में पड़ी हुई चैन को छीनने की कोशिश करी, ये नहीं दे रही थी तो इनको ट्रेन से धक्का मार दिया साथियों। ट्रेन से गिरने के बाद सडनली आगे से एक ट्रेन गुजर गई जो इनके पैर पे चढ़ के चली गई और एक पैर ऑन the spot वहीं पे कट गया। सारी रात उसी पटरी पे पड़ी रही, चूहे आए, पैर कुतरते रहे, लेकिन कोई भी वहां पे बचाने वाला नहीं आया। सुबह कुछ लोगों ने देखा, बेहोशी की हालत में उठा के इनको हॉस्पिटल लेके गए, एडमिट कराया।
एक लड़की जिसके पैर नहीं है, उसने उस समय सपना ये देखा कि अब कुछ भी हो जाए मैं एवरेस्ट फतेह करूंगी। जिसके पैर भी होता है ना भाई साहब, वो भी एवरेस्ट फतेह करने से पहले, सोचने से पहले हजार बार सोचता है, क्योंकि वो इतना आसान नहीं होता दोस्तों। लेकिन इस लड़की ने एक पैर से एवरेस्ट फतेह करने का सपना देखा, एक डुप्लीकेट पैर उसमें लगा के, और फिर यहां पर आज की डेट में हम सब जानते हैं अरुणिमा सिन्हा ने केवल एवरेस्ट ही नहीं बल्कि उसके अलावा और भी पता नहीं कितनी ज्यादा, कितनी पीक्स को इन्होंने फतेह किया साथियों। तो ये सारे नेम जो आपके सामने लेते हैं, ये केवल वो केवल आपने जो भी डिसीजन लिया, सही मार्गदर्शक आपको चाहिए, सही प्लानिंग आपको चाहिए, सही स्ट्रेटजी आपको चाहिए, ताकि आपको आपके गोल को अचीव करने में कहीं भी कोई भी दिक्कत ना होने पाए साथियों। इस बात को ध्यान रखें, ये जितने भी आपके सामने कुछ नाम मैंने यहां पर शेयर किए, ये केवल इतने ही चेहरे नहीं हैं, बल्कि इन ऐसे ही हजारों लाखों एग्जाम्पल्स हैं। आप किसी भी फील्ड में जाके देखेंगे, किसी भी क्षेत्र में जाके देखेंगे, हर क्षेत्र में आपको इसी प्रकार से स्ट्रगल करके कामयाब होने वाले लोगों की संख्या भरी पड़ी है दोस्तों, हजारों लाखों की तादाद में है। आप अपने आप को किस लिस्ट में रखते हैं, अपने बारे में आप कैसा सोचते हैं, ये आप पे डिपेंड करता है। किसी चीज का डिसीजन लेने में आप कितना जल्दबाजी करते हैं, आपकी कामयाबी आपसे उतनी ही दूर होती है। तो देरी ना करें किसी भी चीज को लेकर। अगर आपने सोच लिया है कि नहीं मुझे 2023 में सरकारी नौकरी चाहिए ही चाहिए, चाहिए नहीं, ये नहीं कि हाँ बस मिल जाए कहीं से, नहीं, कोई लकी ड्रॉ में सरकारी नौकरी तो बट नहीं रही है दोस्तों। मेहनत चाहिए होता है, सही मार्गदर्शक, सही जगह पर सही कंटेंट के साथ कंप्लीट प्रिपरेशन, और फिर आपकी कामयाबी। अगर आपने डिसीजन लिया है तो आज ही पीडब्ल्यू ऐप पर जाइए, ब्रह्मास्त्र बैच को अवेल कीजिए, जिसके साथ आपको एक अलग से निश्चय 2.0 भी आपको मिल जाएगा। सीजीएल और chsl की दोनों की प्रिपरेशन एक साथ आपकी हो जाएगी दोस्तों। 2023 आपके लिए आपका सिलेक्शन ईयर पक्का बनने वाला है दोस्तों। तो इस बात का हमेशा ध्यान रखें। और माउंट एवरेस्ट फतेह करने वाली ये महिला पूरे विश्व की पहली विकलांग महिला बनी दोस्तों। इतनी जबरदस्त बात है यहाँ पे, इतना मोटिवेशन इनसे मिलता है। इनके बारे में जब पढ़ोगे तो आपका और मन करेगा इनके बारे में और भी जानने का कि आखिर इन्होंने किया कैसे इतनी सारी चीजें। कुछ और बात यहां पर, कुछ जबरदस्त मोटिवेशनल बात यहां पे है कि कठिनाइयां अक्सर साधारण लोगों को एक असाधारण भाग्य के लिए तैयार करती है दोस्तों। आपकी जिंदगी में अगर कठिनाई है तो आप खुशकिस्मत हैं, आप लकी हैं कि आपकी जिंदगी में ऊपर वाले ने कठिनाई दी है दोस्तों, क्योंकि आपकी जिंदगी में जितनी कठिनाई होगी, जितना आप तपेंगे, उतना ही निखर के सामने आएंगे। दुनिया में कुछ भी इंपॉसिबल लगे तो एक बात याद रखिएगा कि impossible word itself says that I am possible.
जब इम्पॉसिबल शब्द ही खुद कह रहा है कि I am possible, तो आप कौन हैं जो ये सोचते हैं कि ये चीज इम्पॉसिबल है? Nothing is impossible. Impossible word itself says I am possible. प्यारे बच्चों, हमेशा मोटिवेट रहिए, आगे बढ़ते रहिए, एनर्जेटिक रहिए। कहीं भी उदास निराश हो, कुछ भी हो, तो कुछ भी ऐसी चीज अपने परिवार, खासतौर पे अपने मम्मी पापा का चेहरा देखिए कि आपको कामयाब होना है केवल अपने लिए नहीं बल्कि उस पिता के लिए जिसने आपके नाम पर फीस भरी है, उस मां के लिए जिसके हाथों की बनी हुई हर रोज, हर पल, हर सुबह दोपहर शाम आपको खाना मिलता है, रोटियां मिलती है खाने को, उनके चेहरे के लिए दोस्तों, उस पिता को प्राउड फील कराने के लिए जो ये हर रोज सोचता है और दोस्तों से, अपने साथियों से, अपने पड़ोसियों से शेयर करता है कि हाँ, मेरा बच्चा आने वाले टाइम में ये Government Job क्रैक करके यहां पर नौकरी करेगा। अपने पिता के लिए कुछ भी हो जाए, लेकिन अपने पिता के लिए, अपने परिवार के लिए एक सरकारी नौकरी तो आपका हक है दोस्तों। प्रिपरेशन करिए, हमारी टीम और मैं आपके साथ हूं आपको मंजिल तक पहुंचाने के लिए। ऑल द बेस्ट प्यारे साथियों, all the best and God bless you.